हाय दोस्त, तो मैं रवि। आज मैं आपको मैंगो में जो दाना कैसे बनाया जाता है, इस प्रकार से आप अपने मैंगो में दाना कैसे बना सकते हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल बताऊंगा। आप मेरे video में अंत तक बने रहें तो आपको सही तरीका मिलेगा।
हाय दोस्त, मैं रवि। आज मैं आपको बताऊंगा इस video में, अगर आपका आम का पौधा है उसमें फ्लावरिंग आ रहा है लेकिन दाने नहीं बन रहे हैं तो क्या करें, इस पे मैं चर्चा करूंगा। जो भी आपको जानना है या कि प्लांट के बारे में, कोई भी प्लांट हो, यानी सब्जियों के बारे में मैं भी उसके भी बारे में बताता हूँ, ठीक है। और मैं दिखाता हूँ इसमें हमने कौन सा ऐसा टेक्निक लगाया है जो आम में देखिए चारों तरफ दाने ही दाने हैं। आप यहाँ पे भी देख लीजिए, आप यहाँ पे भी देखिए दाने दाने पूरा, यानी यह सिस्टम सबसे बेस्ट है। आप इस सिस्टम को एक बार इस तरीके से आप आम को जो मोर आता है, बस एक काम करेंगे तो आपके मोर में दाने बनेंगे, अच्छे बनेंगे और स्पेशल क्वालिटी के दाना बन जाता है। क्योंकि यह तोड़ने से फ़ायदा क्या होता है इसके बारे में बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, रेड वाले बटन को सब्सक्राइब करिए। मैं आपका दोस्त रवि। आइए चलते हैं इसके बारे में, कैसे इसका जो दाने बनाया जाता है इसके बारे में बताता हूँ।
ये देखिए, जो हमने इस टेक्निक का उपयोग किया है ताकि आप भी इस प्रकार से आप अपने आम के जो मोर होता है ना, उसमें money दाने बना सकते हैं। आपका देखिए, इसमें देखिए मोर आ रहा है और देखिए हमने यहाँ से प्रूनिंग किया है। अब बताता ना प्रूनिंग कितने ऊपर से करना चाहिए और कब करना चाहिए, इसका सही टाइमिंग क्या है, इसके बारे में बताऊंगा। यह देखिए हमने यहाँ पे तोड़ा है और देखिए पाँच छः यानी उसमें ब्रांच रखे हैं और यहाँ पे भी हमने देखिए पाँच छः ब्रांच रखा है। उसके बाद इसमें देखिए दाने कितने अच्छा आ गए हैं। यह टेक्निक आप एक बार हमारे कहने से एक बार उपयोग कर देंगे तो आपके जो फ्लावरिंग स्टेज में हो वह दाना बनना प्रारंभ हो जाता है। इसको बताने के लिए आपको अच्छी तरह से समझा रहा हूँ ताकि आपका छोटा पौधा हो या बड़ा पौधा हो, जिससे देखिए हमारे हर पौधे में हमने प्रूनिंग कर दिया है। और यह तरीका मैं कई बार से कर रहा हूँ, लेकिन हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दिया है। अब बताता ना, इसको देखिए अभी जो मोर है ना उसमें फ्लावरिंग अभी नहीं हुआ है, ठीक है। जब फ्लावरिंग नहीं हुआ रहेगा ना तब उस स्टेज में तोड़ेंगे तो इस प्रकार से दाने बन जाते हैं।
जो आपको फिर दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये आम है, इसमें फ्लावरिंग अभी नहीं हुआ है, तो हमने देखिए इसको तोड़ दिया है। तोड़ने से फ़ायदा ये होता है ना, हर ब्रांच में एक लेवल का भोजन पहुंचाएगा तो वह दाना अच्छा बनाता है और आपका दाना भी झड़ेगा नहीं, ठीक है। इस प्रकार से आप अपने mango plant में यह कार्य कर देंगे तो आपके जो मोर आता है ना, उसमें दाना बहुत ज़्यादा बनते हैं। कभी भी आप एक बार दो चार डालियाँ काट दें तो उसमें देखेंगे इस प्रकार से मोर में दाने बन जाते हैं। काटने का सही हमने टाइमिंग इसमें बता दिया है। देखिए हमने हर फ्लावरिंग स्टेज पे हमने काटा है। देखिए अभी इसमें दाने नहीं दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि मैं कभी भी फेक video नहीं बताता हूँ, नहीं बना के दिखाता हूँ। जो भी आपको न समझ में आए तो मेरे से एक बार कमेंट कर लीजिए, ठीक है। देखिए सब में फ्लावरिंग चालू हो गया है और हमने उस पर से प्रूनिंग कर दिया है। और ये देखिए हमने इसमें बहुत देखिए छोटा पौधा है, इसमें सब में दाने बने थे, लेकिन इसको ज़्यादा दाना को ज़्यादा बनाना नहीं है। लेकिन अभी हम, मेरा उद्देश्य इसको फराना नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने इसमें भी प्रूनिंग किया है। प्रूनिंग करने के बाद देखिए इसमें देखिए दाना छोटा है, लेकिन अभी तोड़ देंगे इसको, क्योंकि अभी बहुत छोटा पौधा है, मुश्किल से लगभग दो फीट का पौधा है ये है। इसमें देखिए दाने बन गए हैं और देखिए हमने दाना को तोड़ लिया है, जिससे अभी छोटे पे आम को फैलाने से उसके बॉडी के पोषक तत्व निकल जाते हैं, तो वह पौधे सूखने लगते हैं और पौधे कमज़ोर हो जाते हैं। आप कभी फराएँ तो लगभग थोड़ा पौधा मोटा हो जाए, पाँच छः ब्रांच आ जाए, तब फरा सकते हैं। जो देखिए हमने इस टेक्निक से उपयोग किया था, तो इसमें देखिए जो बहुत सारे देखिए दाने बने थे, हमने दानों को तोड़ दिया है। बस मात्र दो ही पौधे में जो दाना बनाए रखा है आम का, वह वही दो आम रखे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं इसको भी मैंने इसको भी तोड़ा है। और इसको देखिए जो जो ब्रांच है उसमें सब में दाने बने थे और हमने सारे पौधे के ऊपर देखिए प्रूनिंग कर दिया है। प्रूनिंग करने से आम में अच्छे ग्रोथ आते हैं। देखिए यहाँ भी हमने काटा तो देखिए इसमें दाना बना है, और देखिए यहाँ पे हमने काटा, देखिए यहाँ पे भी दाना बना है, और यहाँ पे दाना बच्चे तोड़ दिए हैं, और देखिए यहाँ पे नीचे दाना है। ये जिस जिस ब्रांच को हमने रखा है उस ब्रांच में दाने बने हुए हैं और अच्छे बने हैं। इस तरीका से आप अपने पौधे में एक बार अवश्य करें। आपको मेरा ये video कैसा लगा कमेंट करें प्लीज़ यार। मैं आपका दोस्त रवि।